हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में इस विडियो में बात करने वाला हूं क्वाड्रेटिक इक्वेशन और एपी जीपी एचपी से संबंधित 2013 और 2018 के जो पेपर हुए सेकंड ग्रेड के, उसके अंतर्गत क्या-क्या पूछा गया है। ठीक है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं और आप एवरेज कितने टाइम में उन क्वेश्चंस को कर सकते थे, क्या मैंने वो कॉन्सेप्ट आपको थ्योरी की क्लास में बताए या नहीं बताए, ये सब चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, उससे पहले मैंने कल से ही एक प्रैक्टिस सेशन के लिए आपकी क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट करी थी, जिसके अंदर मैंने एक होमवर्क दिया था क्वेश्चन, उसका आंसर बहुत ही कम बच्चों ने आंसर दिया है, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है सभी स्टूडेंट ज़रूर आंसर दें और जिसको कोई प्रॉब्लम आ रही है वो ज़रूर से ज़रूर व्हाट्सएप पर कनेक्ट होए। ठीक है, चलिए देखिए क्वेश्चन था कल होमवर्क का, all the values of m for which both roots of this equation are greater than minus two but less than four lie in the interval. ये कह रहा है कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, कौन सी, तो वो मैं यहाँ लिख देता हूँ, x square minus two m x plus m square minus one is equal to zero. इसके दो रूट हैं और एक तो जो है माइनस टू से बड़े हैं, ग्रेटर देन है माइनस टू, बट छोटे हैं चार से, ये चीज़ इसने बोल दी है। तो जब ऐसी कंडीशन हो कि आपके दोनों के दोनों रूट, इसके सपोज करिए दो रूट है अल्फा बीटा, और दोनों रूट, जब मैं यहाँ ब्लैक पेन यूज कर लेता हूँ, जब दोनों के दोनों रूट आपके किसी नंबर एक से तो छोटे हो और किसी एक नंबर से बड़े हो, तब ये केस बन जाता है के वन एंड के टू का। और इस केस में मैंने आपको चार कंडीशंस लिखवाई थी। पहली कंडीशन थी d is greater than equal to zero condition लगाओ। दूसरी कंडीशन लिखवाई थी a dot f of k one is greater than zero, और तीसरी कंडीशन थी a dot f k two is greater than zero, and fourth condition थी k one is less than minus b upon two a is less than k two. ये चार कंडीशंस होती है जिसके माध्यम से ये क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है। हम पहली कंडीशन लगवाते हैं d ग्रेटर देन जीरो इस इक्वेशन के लिए, तो d ग्रेटर देन जीरो है, अगर इस इक्वेशन के लिए लगाएंगे तो क्या आ जाएगा, b की b square minus four a c, तो क्या हो जाएगा फोर एम स्क्वायर यानी b square minus four a c यानी कि m square minus one is greater than equal to zero.
Four m square minus four m square plus four is greater than equal to zero. ये से ये कट गया। हाँ जी, ये सही बात है कि चार जो है वो जीरो से बड़ा होता है, इक्वल कभी हो नहीं सकता है। तो ये तो पहली कंडीशन से हमें कोई भी ऐसा आंसर नहीं मिला जिससे हमारे ये आगे काम आए। दूसरी कंडीशन पे चलते हैं हम। मैं इसका पार्टिसिपेशन कर देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है। चलिए अब दूसरा केस क्या था, A dot F K one. A की वैल्यू कितनी है यहाँ पर इक्वेशन में वन है, तो कोई बेनिफिट है नहीं। एफ ऑफ के निकालेंगे यानी कि के वन, के वन यानी कि माइनस टू है, तो यहाँ रखेंगे हम एफ ऑफ माइनस टू, और वो कितना आ रहा है दोस्तों, तो देखो माइनस टू रखते ही ये हो जाएगा फोर माइनस का टू एम इंटू माइनस का two plus m square minus one. ये कितना हो जाएगा four plus four m plus m square minus one. तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा एम स्क्वायर, क्या हो जाएगा m square plus four m plus three, ठीक है। और इसके लिए क्या कंडीशन थी, ग्रेटर देन जीरो, यानी ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आई है ये ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, ठीक है। इसका करेंगे फैक्टराइजेशन, जब इसका फैक्टराइजेशन करोगे तो वो आ जाएगा m plus one into m plus three, ठीक है, इज ग्रेटर देन जीरो। ये क्या आ गया, यहाँ से दो कंडीशन आ गई कि m is must be greater than minus one and m is must be greater than minus three, ठीक है। तीसरी कंडीशन एफ ऑफ फोर निकालेंगे, वो कितना आएगा सिक्सटीन माइनस ये कितना है फोर है, तो फोर टू जा एट, एट एम फिर plus m square minus one, ये क्या हो जाएगा m square minus eight m plus fifteen is greater than zero, ठीक है। जब इसका भी अब फैक्टराइजेशन करेंगे तो आएगा m minus five into m minus three greater than zero. यहाँ से कंडीशन आई m is greater than five and m is greater than three. समझ में आ गई बात। चलो अब इसका करेंगे आगे पार्टिसिपेशन और हम करते हैं आगे सॉल्व। चौथी कंडीशन क्या थी हमारी, चौथी कंडीशन थी कि माइनस टू से बड़ा होगा minus b upon two a, minus b यानी कि ये हो गया टू एम अपॉन में टू ए, टू ए यानी कि two is less than four. इसका मतलब हुआ कि एम जो है वो हमेशा माइनस टू से लेकर फोर के बीच होना चाहिए। अलग अलग चार कंडीशन है, जिसमें पहली कंडीशन कोई काम की है क्या हमारे? जी नहीं। ये जो पहली कंडीशन आ रही है हमारे पास में, ये हमारे काम की नहीं है, क्योंकि four is greater than zero, obvious सी बात है, वो तो होता ही है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरी कंडीशन आ रही है m is greater than one minus one and m is greater than minus three, हाँ इसको काम में लेंगे। M is greater than five and m is greater than three, ये काम आएगी, और एक आएगी काम ये, ठीक है। नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये नंबर लाइन हो गई। इस नंबर लाइन के ऊपर हम क्या करेंगे, सभी पॉइंट्स कौन कौन से आ रहे हैं, तो सबसे पहले तो आ जाएगा माइनस का थ्री, ठीक है, फिर माइनस टू, फिर माइनस वन, फिर अब देखो और कौन सा आ जाएगा थ्री, फिर फोर और फिर फाइव। ये सब अलग अलग पॉइंट्स हमारे पास में आ चुके हैं, ठीक है। अब देखिएगा, <coughs> अब देखिए m is greater than minus one, greater than minus one का मतलब ये वाला रीजन लेना है। ऐसे ही m is greater than minus three मतलब ये वाला रीजन लेना है। M is greater than five मतलब ये वाला रीजन लेना है। M is greater than three मतलब ये वाला रीजन लेना है, और माइनस टू से लेकर के फोर के बीच में होना चाहिए। ये बताओ कि इस पूरे के पूरे रीजन में केवल एक ही चीज़ है जो कॉमन आ रही है, और वो आ रहा है ये आ रहा है ना कॉमन। देखो माइनस टू और फोर के बीच है, हाँ है, पहली चीज ये हो गई satisfy. M is greater than five, क्या m पाँच से बड़ा है? नहीं है। लेकिन m is greater than three, m greater than three भी नहीं है। M is greater than minus one, हाँ है। M is greater than minus three, हाँ है। लेकिन अब देखिए दोस्तों, जब भी मैंने आपको वेवी कर्व मेथड का बताया था तब एक बात और बोली थी कि आपको हमेशा वो रीजन लेना है जो पूरे के पूरे को बीच में आ रहा हो, और वो बीच में यही रीजन आ रहा है जो कि कंडीशन सेटिस्फाई करे। तो हमारा जो आंसर है वो यही रहेगा। क्या रहेगा answer? M is must be minus one से ग्रेटर और तीन से छोटा। समझ में आ गई बात? ये कंडीशन लगेगी, ठीक है, यही हमारा आंसर है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा माइनस वन से लेकर थ्री के बीच में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन है if the equation x square plus two x plus three, एक इक्वेशन दे रखी है x square plus two x plus three बराबर zero, and second equation is a x square plus b x plus c is equal to zero, have a common root, इनके पास में कॉमन रूट है, then a raise to b raise to c आपको फाइंड आउट करना है। If you want to find, अरे सॉरी इंग्लिश नहीं, अगर आप लोग जो है यहाँ पर, अब देखिए मैंने आपको बताया था जब आपके पास ऐसी कंडीशन दे रखी हो कि कॉमन रूट है और ऐसा दे रखा है कि हैव अ कॉमन रूट, मतलब इसके पास में जो रूट है वो कॉमन है दोनों के दोनों, तो आपके पास में इक्वेशन जो इसका जो रेशियो होता है वो हमेशा इक्वल होगा। कौन सा रेशियो? इन दोनों के ए वन ए टू का, यानी कि जो यहाँ रेशियो आएगा वो ये आएगा one upon A is equal to, इसका क्या रेशियो है टू अपॉन में B is equal to C क्या है तीन अपॉन में सी। यहाँ से ए बी सी का रेशियो जो आएगा वो आ जाएगा one raise to two raise to three, और यही हमारा आंसर है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जब कॉमन रूट की बात करें तो दो इक्वेशन का जो कोफिशिएंट है उनका रेशियो इक्वल आता है, यानी A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. समझ में आ गई बात? तो ये कंडीशन हमने इसके लिए अप्लाई करी और हमारा रेशियो आ गया, तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा वन टू थ्री, यानी fourth option is your right answer. ठीक है, तो ये तो थे कल के सेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आरपीएससी के द्वारा पूछे हुए सभी क्वेश्चंस। ठीक है, आरपीएससी के द्वारा पूछा गया क्वेश्चन है, ये फिफ्थ नंबर पे था, मैंने आरपीएससी से ही वेबसाइट से पेपर डाउनलोड किए हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन था if fifth term of harmonic progression is seven and seventh term is five then thirty five term is. क्या ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको नहीं करवाया? अरे करवाया था ना, तो कैसे करोगे इस टाइप के क्वेश्चन को? इस टाइप के क्वेश्चन को सबसे पहले आपको बताया हुआ है कि एचपी जो है वो जस्ट एपी का उल्टा है, मतलब एचपी का पांचवा पद अगर सात है और सातवां पद अगर पाँच है तो एपी के अंदर क्या होगा? तो मैं लिख रहा हूं यहां, अब बात करूंगा मैं इन एपी, एपी के रेस्पेक्ट में हम जो है यहां बात करेंगे। तो आप यहां लिख लीजिए इन एपी, एपी के अंदर देखो पांचवा पद है वो पांचवा ही रहेगा, लेकिन कितना हो जाएगा वन अपॉन में सेवन। क्यों? एचपी का जस्ट उल्टा होता है, तो सात है तो वन अपॉन सात। ऐसे ही ए सेवन यानी सातवां पद जो है वो कितना है पाँच, तो आपका एपी में कितना हो जाएगा वन अपॉन फाइव।
ठीक है, अब बस ए फाइव है, ए सेवन है, ए पी का फॉर्मूला लगाओ, ए प्लस फाइव मतलब four D is equal to one upon seven. A seven का मतलब हुआ A plus six D is equal to one upon five. यहाँ से ए और डी की वैल्यू निकालो और काटा पीटी मचा दो, ये माइनस ये माइनस ये माइनस, ठीक है, करो, ए से ए गया, बचा क्या फोर डी माइनस का सिक्स डी यानी minus two D is equal to one upon seven minus one upon five. इसको करेंगे सॉल्व, कितना आएगा माइनस टू डी, और इधर सॉल्व करेंगे तो पैंतीस, सात का पाँच माइनस पाँच सतह, ये हो जाएगा माइनस का two upon thirty five is equal to minus का टू डी, माइनस से माइनस गया, टू से टू गया, डी बराबर आ गया वन अपॉन में थर्टी फाइव। क्या आ गया वन अपॉन में थर्टी फाइव। ये डी की वैल्यू है अभी, ठीक है। अब मैं ए की वैल्यू निकालने के लिए इसको पुट कर देता हूँ इस फर्स्ट इक्वेशन में, तो यहाँ मैं पुट कर रहा हूँ ए प्लस ये हो जाएगा four upon thirty five, D की वैल्यू वन अपॉन थर्टी फाइव है इसलिए, और ये वन अपॉन सेवन, तो यहाँ से आ जाएगा कितना, ये जो है one by seven minus four by thirty five होगा, यानी ये थर्टी फाइव, सात से ये हो जाएगा पाँच माइनस कितना आ जाएगा थर्टी फाइव से थर्टी फाइव गया तो फोर, ये आ जाएगा वन अपॉन थर्टी फाइव। यानी कि जो आपके पास में ए और डी है दोनों के दोनों कितने आ रहे हैं one upon thirty five, one upon thirty five. Question ये पूछा था आपसे कि आप जो है थर्टी फिफ्थ टर्म निकाल के बताइए, यानी पैंतीसवां पद निकाल कर बताओ। पैंतीसवां पद होगा क्या, तो A thirty five equal to होगा A plus thirty four D, ठीक है। ए की value one upon thirty five plus thirty four और डी की value one upon thirty five, यानी यहाँ भी आ जाएगा थर्टी फाइव। इसको करेंगे सॉल्व, ये हो गया पैंतीस, ये हो गया वन प्लस थर्टी फोर, ये आ गया पैंतीस अपॉन पैंतीस। काटा पीटी मचाएंगे, आंसर आएगा एक। कितना आएगा एक। क्या यही हमारा आंसर है? अरे पैंतीसवां पद पूछा था, एक निकाल दिया, क्या यही हमारा आंसर है? दोस्तों इस क्वेश्चन में तो ऐसा आंसर आया है कि हाँ यही सही आंसर है, यानी कि एक ही इसका सही है, सेकंड ऑप्शन ही सही है। लेकिन अगर ये सपोज करो वन अपॉन में टू, वन अपॉन में फोर या फिर फाइव सिक्स सेवन ऐसा कुछ आता तो आपको उसका उल्टा करना होता। क्यों? क्योंकि आपको एचपी का पैंतीसवां पद पूछा है, एपी का नहीं। आपने एपी का पैंतीसवां पद निकाला है एक, अब एचपी का पैंतीसवां पद एक का उल्टा एक ही आएगा, इसलिए यहां तो आंसर सही है। लेकिन ये दिमाग में रखना कि जब आप एपी से सॉल्व कर रहे हो तो ऐसा नहीं हो कि एपी का जो आंसर निकाला वो ही टिक कर दो, पूछा एचपी का हो, एचपी का पूछा है तो एचपी का ही आंसर टिक भी करके आओगे। देख लो हो आप इधर कई बार क्या करते हैं कि हमें फंसाने के लिए देखो आंसर में वन अपॉन थर्टी फाइव और ऐसे दे दिए थे, क्यों दिए थे वन अपॉन थर्टी फाइव? ताकि डी और ए देखते ही वो टिक कर देगा, अरे यार बस निकाला और वन थर्टी फाइव आ तो गया वन अपॉन थर्टी फाइव। तो ऐसे गलतियों से बचना है, समझ गए? ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ाता हूं। ये था हमारे आरपीएससी 2018 के अंदर ही आया है, दो तेरह और अठारह के क्वेश्चन करवा रहा हूं तो ये अठारह का ही होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन भी जो है आपके एपीजीपी से ही पूछा था। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूं और ये बहुत ही इजी क्वेश्चन, इतना लाजवाब क्वेश्चन था कि मैं इसको देखते ही मैंने सोचा कि ये सेकंड ग्रेड में आया है क्या, मजाक कर रहे हैं या यूं मतलब सेकंड ग्रेड टीचर बना रहे हैं। देखिएगा क्वेश्चन क्या है, if G is geometric mean of A and B, geometric mean of A and B क्या होता है? अरे ए और बी का जीएम क्या होता है? अंडर रूट ए बी। तो अंडर रूट ए बी ही होगा इनमें भी, ये कोई अलग से ए बी थोड़ी है। अभी जीएम को इन्होंने कहा है कि आप इसको जी मानिए, यानी ए और बी का गुणोत्तर माध्य जी है, तो जी बराबर हो गया under root A B. Square करो तो जी स्क्वायर बराबर हो गया ए इंटू बी। ठीक है, अब जो वैल्यू पूछी है ना उसमें बस पुट कर दो। ये पूछा है आपसे कि one upon G square minus A square plus one upon G square minus B square क्या होगा। कुछ नहीं करना, जी स्क्वायर की value A B minus A square plus one upon G square यानी A B minus B square. ठीक है, यहां से ए कॉमन ले लो, ये हो गया बी माइनस ए प्लस यहां से बी कॉमन ले लो तो ये हो गया ए माइनस बी। ठीक है, अब देखो इसमें कॉमन बनाने के लिए क्या मैं ये कर सकता हूं कि यहां से माइनस कॉमन ले लूं तो ये क्या बन जाएगा B into B minus A, यहां भी बी माइनस ए है, लेकिन जब माइनस कॉमन लूंगा तो ये प्लस कन्वर्ट हो जाएगा माइनस के अंदर, यानी कि ये बन जाएगा हमारा क्या, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये बन जाएगा one upon A into B minus A Minus one upon b into b minus a. यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे b माइनस ए को, यानी one upon b minus a common लेंगे तो अंदर क्या आएगा, one upon a minus one upon b. ठीक है, अब इसको ही मैं आगे सॉल्व कर रहा हूं यहाँ पर ऊपर। ठीक है, ये उल्टा चल रहा है हम इसमें, तो ये क्या हो जाएगा, one upon b minus a into ये हो जाएगा एलसीएम ए बी, ए से ए कटेगा ये बी और बी से बी कटेगा तो ए, ये आ गया। सॉल्व करने के बाद अब हमें दिख रहा है कि b minus a b minus a उड़ा देंगे तो वन बाय ए बी जो बचा लाल रंग में मैंने लिख दिया वही हमारा आंसर है, option number third, option number third. देखा, ऐसा क्वेश्चन आरपीएससी ने पूछा है, लेकिन हम लोगों को क्या है कि दूसरों के सुने हुए, दूसरों से सुन रखा है, ये किताब न वो किताब न वो करो न वो करो न। अरे दोस्तों, केवल आप कॉन्सेप्ट बिल्ड करिए, किसी किताब को सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको जितने नोट्स मैंने लिखवा दिए, अगर इतने नोट्स आपको कोई भी फैकल्टी, किसी भी कोचिंग की फैकल्टी या चाहे कोई भी टीचर हो, आप एक बार कंपेयर करके देखना, आपको पता चल जाएगा कि मैंने जो क्वालिटी नोट्स लिखवाए हैं क्या वो नोट्स है। अरे उससे आईआईटी तक निकल गया बच्चों का, तुम्हारा सेकंड ग्रेड नहीं निकलेगा क्या? फर्स्ट ग्रेड निकल गया। यूपीएससी मैथ्स वाले जो है वो तक उस नोट्स से पढ़ते हैं, और आप लोगों को क्वेश्चन चाहिए, एसआर बुक करवाइए सर, वो भी करवा देंगे हम तो, हमारा क्या है, एसआर बुक करवा दूंगा मैं, देख लेना। आपको एसआर बुक ऑर्डर कर दी गई है, मेरे पास पहुंचते ही मैं पूरी की पूरी यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट सॉल्व करवा दूंगा। आगे बढ़ता हूं मैं, देखो आरपीएससी का क्वेश्चन आगे और हवा उड़ाता हूं। ये आरपीएससी का क्वेश्चन है, देखना इसको कैसे अपन उड़ाते हैं। तुम भी उड़ाओ साथ में, उड़ाना सीखो, क्वेश्चन को उड़ाना सीखोगे तो फायदा है, सिर्फ और सिर्फ वीडियो देख लेने से कुछ भी नहीं होगा। क्वेश्चन उड़ाते हैं, देखो कैसे उड़ेगा साला, नहीं उड़ के कहाँ जाएगा। अरे आरपीएससी हो चाहे यूपीएससी हो, उड़ाने वाला चाहिए। देखो कैसे उड़ता है अभी ये। यदि समीकरण, इसने बोला कि x square plus x plus k बराबर जीरो के मूल वास्तविक और असमान है, ये लाइन आते ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि इसका जो d होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा, इक्वल टू जीरो भी नहीं होगा, क्योंकि अगर केवल ये बोला होता कि इसका रूट, इसका मूल वास्तविक है, तब तो मैं d greater than equal to करता, लेकिन इसने खुद ही बोल दिया कि वास्तविक भी है और असमान भी है, मतलब केवल d ग्रेटर देन जीरो होगा। ठीक है, अब लगा दो तो यही d पहले निकाल लो इसका, इसका d क्या आएगा, अरे x square plus x plus k बराबर जीरो का डी क्या होगा, बी स्क्वायर यानी कि वन माइनस फोर ए यानी कि वन सी यानी कि के ग्रेटर देन जीरो। क्या बन गया ये, one minus four k greater than zero. ये हो जाएगा one is greater than four k, और इसका मतलब हुआ कि k is less than one by four. ये कंडीशन दिखी कि नहीं? अरे ये दिख गया, बस ठीक है। अब आगे देखो, है तो समीकरण x square minus four under root k x plus one के मूल है। इसके मूल कैसे हैं ये कैसे पता चलेगा आपको कि वास्तविक है, अकाल्पनिक है, परिमेय है, अपरिमेय है, यानी रियल है, इमेजनरी है, रेशनल है, इरेशनल है, कैसे पता चलता है? हम निकालते हैं डी। निकालो इसका डी, आओ इसका डी निकालेंगे तो क्या होगा? अरे इसका डी निकालेंगे तो क्या होगा, कुछ भी नहीं, सीधी सी बात है, बी स्क्वायर यानी कि सोलह, के अंडर रूट के का स्क्वायर यानी के, तो b square minus four, a की वैल्यू वन, सी की वैल्यू वन। अब ये क्या होगी उसके ऊपर डिपेंड करेगा इसके रूट्स। तो हम आगे सॉल्व करते हैं, सोलह के माइनस चार, ये कंडीशन आ गई, सोलह के माइनस चार आ गया। तो अब ये बताओ कि के की वैल्यू तो क्या है, less than one by four है या नहीं है? और अगर के की value less than one by four है, इसका मतलब यहाँ पर या तो हम ये वन बाई एट पुट करें या फिर वन बाई सिक्सटीन पुट करें, या कोई भी एक बट्टे चार से कोई भी छोटा नंबर जब आप पुट करोगे तो ये हमेशा क्या होगा पता है, लेस देन जीरो होगा। क्या होगा, लेस देन जीरो होगा। कैसे लेस देन जीरो होगा? आप इसमें k की वैल्यू सपोज करिए, let k is equal to one by eight, क्योंकि वन बाई फोर की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट टू फाइव और वन बाई एट की वैल्यू होती है, सॉरी वन बाई एट की वैल्यू होती है जीरो पॉइंट वन टू फाइव, उसका आधा ही है ये। अब इसका आधा अगर हम यहाँ पुट करते हैं तो देखो sixteen into one by eight minus four, ये कितना हुआ टू, टू माइनस का फोर माइनस टू, और जैसे ही ये नेगेटिव आया, डी नेगेटिव होते ही उसके रूट कैसे होंगे, इमेजनरी, काल्पनिक। तो आंसर फोर्थ इमेजनरी रूट्स है। समझ में आई बात? तो किसी एक इक्वेशन को दे करके उस दूसरी इक्वेशन के रूट की प्रकृति के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो ऐसे पूछ लिया, ये कब हो सकता है? जब हम क्वाड्रेटिक के चैप्टर की कंप्लीट थ्योरी तैयार कर लें, तब ही ये पॉसिबल है कि हम क्वेश्चन सॉल्व कर पाए। अदरवाइज ऐसे क्वेश्चनों में भी आप हवा नहीं लगेगी आपको। इनको तो नहीं, इनको क्वेश्चन को तो बुरी अच्छी से हवा लगी है, लेकिन आपको नहीं लग पाएगी फिर एग्जाम में। आपको अगर क्वेश्चन को हवा लगानी है तो आपको पढ़कर जाना होगा। ठीक है, आगे बढ़ता हूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये लो भाई, एक और बढ़िया सा क्वेश्चन है, मस्त क्वेश्चन है बहुत ही। देखो क्वाड्रेटिक के क्वेश्चन तो इन्होंने रियल में मस्त पूछे हैं, एक से एक बढ़कर पूछे हैं। और कम से कम मैंने देखा तेरह, सोलह, अठारह वैकेंसियों के अंदर लगातार तीन से चार क्वेश्चन क्वाड्रेटिक के, दो तीन क्वेश्चन आपके एपीजीपी के, मतलब सात क्वेश्चन। अरे सात क्वेश्चन का नंबर कोई कम है क्या यार? सात क्वेश्चन दो टॉपिकों से और बहुत ही इजी टॉपिक, और इतने बढ़िया प्रीमियम नोट्स आपको लिखवा दिए यार। अब तो तैयारी करो। देखो आगे अब question, the value of p for which the sum of the squares of the roots of the equation x square minus p into p minus two x minus p plus one is equal to zero is minimum will. देखो ये कह रहा है कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये कौन सी, x square minus p minus two into x minus p plus one बराबर जीरो। ठीक है, इसके मूलों के वर्गों का योग, सपोज करो इसके मूल जो है अल्फा बीटा है, तो ये कह रहा है कि इसके मूलों के वर्गों का योग यानी alpha square plus beta square, ये वैल्यू जो है क्या हो, मिनिमम हो, ये ये कहना चाहता है और कुछ भी नहीं है। ठीक है, कुछ भी मत करो। सबसे पहले मुझे ये बताओ कि इस इक्वेशन के जो मूल होंगे उनका योग क्या होगा, यानी अल्फा प्लस बीटा क्या होगा। तो अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी बाय ए, यानी माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, तो p minus two upon a की वैल्यू तो वन है तो ये हो गया। और alpha into beta product of root होता है c अपॉन ए, सी की वैल्यू कितनी है, ये माइनस का p plus one है, इसको मैं वन माइनस पी भी लिख सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो माइनस साइन तो आना ही है, c पॉजिटिव है तो, और a की वैल्यू वन है। अल्फा बीटा ये निकल गए। अब मैं क्या करता हूं दोस्तों कि अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, alpha square plus beta square plus two alpha beta. बस इसमें इन वैल्यूज़ को पुट करता हूं तो ये होगा p minus two का whole square equal to alpha square plus beta square, इसी को तो मिनिमम करना है, plus two into alpha beta की वैल्यू वन माइनस पी। ठीक है, अब मैं आगे सॉल्व कर रहा हूँ तो देखो ये हो जाएगा p square minus four p plus four equal to में alpha square plus beta square plus two minus two p.
Alpha square plus beta square की अगर वैल्यू निकालें तो क्या आएगी, P square minus four P plus four minus का टू प्लस टू पी। ठीक है, इसको करेंगे सॉल्व, यह आएगा P square minus four P plus two P यानी माइनस का two P plus four minus two यानी कि प्लस का टू, ये हो गया alpha square plus beta square. समझ में आ गई बात। अब देखो इसकी वैल्यू हमें क्या करनी है, मिनिमम करनी है। अब या तो इसको देखो आप बहुत सारे तरीके हैं यहाँ, आप इसमें डिफरेंशियल वाला कॉन्सेप्ट लगा सकते हो कि इसका डिफरेंशिएशन करो, लेस देन निकालो, ग्रेटर देन निकालो, वो कर सकते हो। या फिर जो है आप इसकी मिनिमम वैल्यू और भी बहुत जो क्वाड्रेटिक की मिनिमम वैल्यू होती है minus D upon four A, उससे भी आप निकाल सकते हो। मैं उन सब में ना पढ़ने के चक्कर में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आप ऑप्शन मेथड यूज कर लो। देख लो पी की वैल्यू सबसे पहले जीरो वाली पुट करो, जीरो पुट करते ही टू आ रहा है, ठीक है। तो आप है ना यहाँ देखो ऑप्शन ऐसे तीन और ये चार, मैं ऑप्शन वाला इसलिए कह रहा हूँ बाकी के कंपैरिजन में ऑप्शन से सॉरी ऑप्शन के कंपैरिजन में जल्दी होगा, देख लेना भले। पहले मैंने पुट करा जीरो, फिर मैंने वन पुट किया, फिर टू और फिर थ्री पुट किया, ठीक है। अब देखो जब p की वैल्यू जीरो पुट करी तो टू वैल्यू आ रही है, जब p की वैल्यू वन पुट करी तो ये टू से टू कट जाएगा तो ये आ रही है वन। जब p की वैल्यू टू पुट करी तो फोर माइनस फोर जीरो यानी वापस से आ रही है टू, और जब थ्री पुट करी तो थ्री का square nine, nine minus six three, three plus two five. बताओ इन सब में मिनिमम कौन सी है? ये है एक, और ये एक कब आ रही है? जब p की वैल्यू मैं एक रख रहा हूं, यानी ऑप्शन नंबर फोर सही है। बस देख लो, समझ में आ गई बात। तो ऑप्शन नंबर वन से ही हमारा डायरेक्ट आंसर आ गया। और वैसे भी हमें पता चल जाना चाहिए था अगर हम थोड़ा सा भी दिमाग लगाते कि वन है तो वन माइनस टू यानी कि माइनस का वन देगा, यानी वो वैल्यू को कम करेगा, सीधी सी बात है, तब भी हमारा आंसर आ जाता। ठीक है, तो समझ गए आप लोग कि कैसे क्वाड्रेटिक के क्वेश्चन बहुत ही इजी इजी पूछे जाते हैं आपको। देख रहे हो एक ही लाइन लाइन के ये क्वेश्चन है, ये अगर आप जो है एग्जाम में करते हैं तो बहुत फास्ट होते हैं। ये तो मैं समझाने के लिए आपको पूरा डिटेल में लिख रहा हूँ, वरना ये चीज़ और ये चीज़ लिखने की कहाँ जरूरत थी, मैं डायरेक्ट ये चीज़ लिख के यहाँ चीज़ पे नहीं पहुँचता, क्या पहुँच पाता ना, लेकिन ये तो समझाने के लिए सब लिख रहा हूँ। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब इसको पूछना मेरे को ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन तो है ना, अभी क्या ही बताऊं, ये क्वेश्चन नहीं है, ये क्वेश्चन नहीं है, ये आपके साथ एक मजाक की है, हकीकत बताऊं तो। देखो क्वेश्चन क्या है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, उसके लिए आप ये बताओ x की वैल्यू कैसे निकालोगे। तो मैंने आपको श्रीधराचार्य मेथड बताया था या नहीं? अरे श्रीधराचार्य मेथड पता है कि नहीं है पता? सभी को पता होगा। और श्रीधराचार्य मेथड जो है ये देख लो, आपके पेपर में से एज it is पूरा लिखा हुआ है, वो पूरा नीचे का थर्टी फोर ए कोड था उस पेपर का। ये है दो हज़ार तेरह का क्वेश्चन। अब बताओ इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में श्रीधराचार्य मेथड के अकॉर्डिंग x बराबर क्या होता है? ये मैं पहली क्वाड्रेटिक की जो पहली क्लास है उसमें बताया था कि minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a होता है x बराबर। और ये जो फॉर्मूला है ना, इसको कहते हैं श्रीधराचार्य विधि, ठीक है। अब x वैसे हम इस मेथड से बहुत कम निकालते हैं, हम तो x किससे निकालेंगे, फैक्टराइजेशन कर देंगे या और भी आगे डिवाइडेशन वगैरह मेथड जो होते हैं वो सब, लेकिन ये जो है बेसिक फॉर्मूला है। अब ये श्रीधराचार्य जी का फॉर्मूला देखो, यहाँ दिख रहा है क्या, गलत। यहाँ दिख रहा है क्या, बी स्क्वायर माइनस होना चाहिए था, ये प्लस है तो ये भी गलत, ये पूरा उल्टा है गलत। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका आंसर था, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस। बताओ ये क्वेश्चन क्वाड्रेटिक के अंदर पूछा गया है। अब अगर मैं किसी को कहता डायरेक्ट कि ये देखो ये क्वेश्चन आया हुआ है, ऐसा क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं, तो कोई विश्वास ही नहीं करता है। सबको ये लगता है बस आरपीएससी तो टफ ही क्वेश्चन पूछेगी। टफ क्वेश्चन नहीं पूछती है, एक दो क्वेश्चन जो है टफ होते हैं, बाकी बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछती है आरपीएससी को। कोई मजे नहीं आ रहे हैं कि आपको टफ क्वेश्चन दे करके जो है सेकंड ग्रेड बनाए, फिर तो आपको कोई कॉलेज लेक्चर वगैरह बना देते, यूजीसी नेट का लेवल का क्वेश्चन दे देते। तो ऐसी तैयारी करो कि आपको कॉन्सेप्ट आके अच्छे हो, बस बाकी चीज़ें तो ऑटोमेटिकली हो जाएगी। ठीक है, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये लो एक और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ये है आपका एपीजीपी का क्वेश्चन है। और ये जो है क्वेश्चन मैंने आपको चलते फिरते यूं ही बताया था, एक फॉर्मूले दो तीन, उससे होगा ये क्वेश्चन। वैसे एपीजीपी जो है आपका अभी तक एचपी तक ही कंप्लीट हुआ है। एपीजीपी और एएम जीएम एचएम में रिलेशन होता है, एक एपीजीपी अलग, देखो एपी और जीपी अलग अलग पड़ा है, एक मिक्सअप में एपीजीपी अलग चलता है। जो यहाँ कॉन्सेप्ट यूज होगा तब आपको समझ आएगा कि एपीजीपी का कॉन्सेप्ट समझना क्यों जरूरी है। ठीक है, तो वो यहाँ समझेंगे हम। और फिर जो है मैं जब वापस थ्योरी की क्लास कर लूँगा, आज तक हम प्रैक्टिस कर रहे थे, कल मैं वापस थ्योरी की क्लास डालूंगा, वहाँ से आप जरूर सीख लेना कि कैसे अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। इसको करते हैं हम सॉल्व। ये जो ऊपर लिखा है ना, ये कुछ नहीं लिखा, ये देखो अगर जैसे ही एन आर की वैल्यू वन पुट करूंगा तो क्या होगा, वन का क्यूब, टू पुट करूंगा तो टू का क्यूब, थ्री का cube, up to N cube. और सम ऑफ नेचुरल नंबर के क्यूब का, अगर नेचुरल नंबर के क्यूब का सम किया जाए तो वो फिक्स है, और ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, ये होता है। अब कोई कोई इसको इस फॉर्म में भी देख सकता है कहीं पर, तो डरना नहीं है, ठीक है, ये भी इसका फॉर्मूला है। अब देखो ये तो हो गया ऊपर वाले का काम तमाम, लेकिन जो ये नीचे सीरीज है ना, ये आपको परेशान करेगी, क्योंकि आप पुट करो, जब r बराबर वन पुट करोगे तो ये सीरीज बनेगी one into two plus two put करोगे तो two into three plus three put करोगे तो थ्री इंटू फोर, और ये चलती रहेगी n into one plus n तक। जब ऐसी सीरीज दो, मतलब कि आपको ऐसा लग रहा है, देखो इसमें दो एपी का मल्टीप्लाई हो रहा है, one two three four five six n तक जा रही है, और एक two three four five one plus n तक जा रही है, तो ये दो एपी का मल्टीप्लीकेशन है। और जब ऐसा क्वेश्चन आए तो आप ध्यान से सुन लेना कि कैसे सॉल्व किया जाता है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको केवल इसका ये लास्ट वाला पद लिख लेना है। तो इसका ए एन क्या हो गया, n into one plus n, ठीक। अब आप इसमें ऐसा कुछ करिए कि ये दो टर्म्स के डिफरेंस में क्रिएट हो जाए, यानी कि ऐसा अगर देखो n into n plus one है, इसको ऐसा दो टर्म में लिखिए कि इसको जो है माइनस का साइन आ जाए इनके बीच में, मतलब ये दो संख्याओं का अंतर का ये जो है बन जाए इसके इक्वल। तो कैसे बनाते हैं वो सीखेंगे हम। आपको कुछ नहीं करना है, शॉर्टकट दिमाग ये लगाना है कि देखो n into n plus one as it is रखेंगे, और इधर मल्टीप्लाई आप क्या करोगे कि इसमें जो छोटा नंबर है n है और एक n plus one है, तो ये जो दो नंबर है ना, इन दोनों के एक एक कदम आगे n plus one से आगे क्या आएगा, n plus two, ठीक है, माइनस इस n से एक पीछे कदम क्या आएगा, n minus one, बस ये कर दोगे। समझ में आ गई बात। अब देखो इसको सॉल्व करो तो क्या आएगा, n into n plus one, और ये देखो क्या होगा, n से n तो कट जाएगा, लेकिन माइनस माइनस प्लस वन और टू थ्री होगा, तो ये थ्री एक्स्ट्रा आएगा, हमारे पास तो थ्री है नहीं, तो हम यहाँ पर थ्री का डिवाइड और करते हैं। क्या करते हैं, थ्री का डिवाइड और किया जाता है। ये मैं यहाँ सही से लिख देता हूँ, तो ये थ्री कहाँ से आया, समझ में आ गई बात। और ये जो है आपको घटा नहीं देना है, इसको आप ऐसे ही लिखा रहने दोगे अंदर ब्रैकेट में। अब क्या करो, इसका मल्टीप्लाई इससे करो अलग अलग, तो ये क्या हो जाएगा देखो वन अपॉन थ्री, और अब ब्रैकेट में इस पूरे का इससे मल्टीप्लाई करो एक बार तो, तो ये हो जाएगा n into n plus one into n plus two, ठीक है, minus n minus one into n into n plus one. तो देखो ये चीज़ क्या क्रिएट हो गई दो चीज़ों के डिफरेंस में, n into n plus one था, उसको हम ये लिख सकते हैं या नहीं, लिखा ना हमने इस मेथड से पूरा। बस अब n की वैल्यूज़ पुट करते जाओ, ये one by three as it is रखो। देखो n की वैल्यू वन पुट करोगे तो आएगा one two three, minus one put करोगे तो वन माइनस वन जीरो, यानी ये तो जीरो, फिर प्लस अब टू पुट करो तो two three four minus two minus one यानी कि वन टू थ्री, फिर आगे प्लस यहाँ पर पुट करो थ्री तो हो जाएगा थ्री फोर फाइव माइनस यहाँ थ्री पुट करेंगे तो टू थ्री फोर, और ये कहाँ तक चलता रहेगा, जब आप एन पुट करोगे तो करो n into n plus one into n plus two minus n minus one into n into n plus one, यहाँ तक आएगा। अब आपको यहाँ एक चीज़ दिखेगी, वो बहुत ही कमाल की होगी कि देखो one two three one two three cut गया, आगे देखो two three four two three four cut गया, ऐसे ही ये सब कटते जाएंगे, लास्ट की ये टर्म भी कट जाएगी, केवल बचेगी ये टर्म। ये टर्म क्यों बची वो देखो, ये टर्म इसलिए बची क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो टर्म यहाँ आ रही थी वो दो कदम के बाद वापस आ रही है, जो यहाँ आ रही थी वो दो कदम के बाद आगे आ रही है, तो ये तो पीछे कहीं ना कहीं दो कदम में आ चुकी होगी, लेकिन इससे आगे क्या दो कदम लिए क्या? नहीं, एक कदम ही तो लिया था, तो ये नंबर तो आएगा नहीं, इसलिए ये नंबर बच जाएगा। तो इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो सॉल्व होकर के हो जाएगी one upon three as it is है, सब कुछ कट गया है, केवल इधर बचेगा n into n plus one into n plus two, बस ये बचा। अब देखो हमारे पास में इस नीचे वाले को सॉल्व करने पर क्या आया है, ये ऊपर वाले को सॉल्व करने पर आया है ये। मैं इसको थोड़ा सा छोटा करके इसका सॉल्यूशन लिख देता हूं कि क्या होगा। समझ में आई बात? देख रहे हो ऐसे क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएंगे, ज़्यादा टफ नहीं है ये, ये इजी क्वेश्चन नहीं है।
अब करो सॉल्व, तो देखो क्या हो जाएगा, n square into n plus one का होल स्क्वायर अपॉन में फोर और अपॉन में ये पूरा आ जाएगा n into n plus one into n plus two upon में थ्री बराबर क्या हो जाएगा n square into n plus one का होल स्क्वायर अपॉन में four into three upon n into n plus one into n plus two. काटा पीटी मचा दो, मचाओ, देखो स्क्वायर है तो ये एन प्लस वन गया, ये स्क्वायर है तो ये एन एक बार कट गया। अब जो जो बचा वो लिख दो, वही हमारा आंसर होगा। देखो क्या बचेगा, three n into n plus one, क्या यही बचेगा? देखो थ्री बचा था, हाँ एन प्लस वन एक बचेगा ना, स्क्वायर था एक ही कटा है, एन स्क्वायर था एक कटा एक बचेगा, और नीचे आ जाएगा four into n plus two, यही हमारा आंसर है। Three n into n plus one upon में four into n plus one, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है यही राइट आंसर है। तो देखा आरपीएससी कैसे क्वेश्चन पूछती है, ये एपीजीपी का क्वेश्चन था। ये कॉन्सेप्ट हालांकि मैंने अभी पूरा नहीं बताया क्योंकि हमारा एचपी तक ही कंप्लीट हुआ है। अभी एएम, जीएम, एचएम और हमारा एपीजीपी एक इंक्लूडेड टॉपिक है जिसमें मेथड ऑफ डिफरेंस है, ये जो हमने मेथड यूज किया वो हम सीखने वाले हैं। वो नेक्स्ट जो कल हमारा वीडियो आएगा ना सेकंड ग्रेड का, वो थ्योरी का वीडियो होगा। तो प्लीज़ आप लोग जो हैं उस लेक्चर को आराम से ध्यान से ज़रूर देखना, उसको सीख लेना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन अगर आते हैं तो ये बहुत ही कम बच्चे कर पाते हैं। यहाँ दो तीन ट्रिक मैंने बताई, जैसे किसी नंबर को डिफरेंस में कैसे क्रिएट करना है, तो एक तो हाईएस्ट उससे आगे वाले की टर्म लिख दो और एक जो सबसे छोटी है उसके पीछे की टर्म लिख दो, उसका माइनस करो, लिख दोगे। एक हमने ये सीखा कि कैसे ये कटेगा और कौन सा नंबर बचेगा कैसे पता चलेगा, तो आगे से देखते हुए आओ कि कितने कदम के बाद कट रहा है। तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है, यही चीज़ें हमारे काम आएगी। बाकी कोई जो है आपको अलग से किसी बुक में से डायरेक्ट ऐसी चीज़ क्वेश्चन नहीं मिलते हैं, ये सिर्फ हवाबाजियां हैं, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। ठीक है, चलिए दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को आज का ये सेशन अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ठीक है, थैंक यू, थैंक यू.